हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली रात आठ बजे हमारे चैनल पर यूपी लेखपाल स्पेशल ग्रामीण परिवेश की टॉपिक वाइज क्लासेस हो रही है, यानी कि चैप्टर वाइज। अब तक हमने कई सारे चैप्टर कर चुके हैं। अगर जो चैनल जो छात्र पहली बार हमारी क्लासेस को देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि हमारी पाँचवीं चैप्टर है। इससे पहले चार चैप्टर पर क्लास हो चुकी है और चैप्टर वाइज पढ़ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें क्या है, ग्रामीण परिवेश में चार ही पाँच चैप्टर हैं जो इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ब्रॉड सिलेबस नहीं है। हाँ, बस आपको ये नया सब्जेक्ट की वजह से थोड़ा सा यहाँ पर ये बोरिंग लग सकता है या फिर आपको समझ में नहीं आ सकता है, कुछ ऐसे शब्द होते हैं, तो इसलिए आपको चैप्टर पढ़ना है बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग जाके इस क्लास के बारे में सारे चैप्टर पढ़िएगा चैनल पर, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, तो आगे आने वाली प्रैक्टिस सेट की भी क्लासेस की भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। दोस्तों, जो आज का टॉपिक है वो बाकी के चार टॉपिक से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये टॉपिक है उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग। उत्तर प्रदेश से राजस्व विभाग से जुड़े हुए कई सारे प्रश्न, ठीक है, बाकी के जो चैप्टर हैं उनके अकॉर्डिंग इसमें इस टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको थ्योरी बेस्ड रखा है। पहले मैं आपको इस क्लास में पूरी उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग के बारे में समझाऊंगा, इससे आपके बहुत सारे क्वेश्चन फंसने वाले इस थ्योरी क्लास अगर आप ले लेंगे, ठीक है। तो क्लास को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा और पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी UPSSSC द्वारा जो आयोजित होने वाली है यूपी लेखपाल में दो वैकेंसी है, एक चकबंदी लेखपाल एक राजस्व लेखपाल, दोनों का ही सिलेबस एक है, इसलिए कंबाइंड नोट्स तैयार किया गया। इसकी कीमत मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ रखी गई। इसमें आपको यूपी लेखपाल के ऑल सब्जेक्ट मिल जाएंगे, नहीं पूरा कंप्लीट सिलेबस नोट्स है। ग्राम समाज पे इस नोट्स में ज़्यादा फोकस किया है, ग्राम समाज के theory wise question, practice set, उसके बाद में वन लाइनर, फिर आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है एक्सपेक्टेड, वो ये सारी चीज़ें बेस्ट टीचर बेस्ट एक्सपर्ट द्वारा तैयार किया गया। प्रीवियस पेपर को एनालाइज करके सर हिंदी के chapter wise practice set, one liner, previous question, GK के इसी तरीके से मैथ के शॉर्ट ट्रिक भी दिए गए हैं। स्पेशल वीडियो क्लासेस के लिंक भी है। कीमत मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। जैसे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होता है इसकी कीमत टू फिफ्टी नाइन कर दी जाएगी। तो अभी कभी इस नोट्स को बाय करें, मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ सभी छात्रों से, इसको आप लोग परचेज कर लीजिए। बहुत ज़्यादा बेसिक लेवल की तैयारी करने के लिए इंपॉर्टेंट है ये नोट्स। लिंक इस नोट्स को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से इसको अभी कभी खरीद लीजिए। और बहुत सारे छात्र बात करना चाहते हैं, कमेंट करते हैं कि सर अपना व्हाट्सएप नंबर दीजिए, सर आपसे बात करनी है, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने Instagram का जो प्रोफाइल है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ये आप लोग देख सकते हैं, या फिर आप be topper underscore Y T भी सर्च कर सकते हैं और मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं और डायरेक्ट मैसेज करके कोई भी बातचीत कर सकते हैं। सभी को मैं रिप्लाई करता हूँ, सभी से पर्सनली बात भी करता हूँ, ठीक है। तो आप लोग जाके फॉलो कर लीजिए, लिंक भी मिल जाएगा नीचे Instagram का, वहाँ से मुझे जाके फॉलो करके जो भी आपको क्वेरी हो पूछ सकते हैं। Instagram पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए चलते हैं, क्लास को स्टार्ट करते हैं।
उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग, जैसा कि आपने टाइटल में देखा होगा। तो चलिए अब मैं पढ़ूंगा, आप लोगों को ध्यान से सुनना और समझते हुए चलना है, क्योंकि जैसे ही ये चैप्टर खत्म होगा मैं अब कम से कम सौ क्वेश्चन इसी पे बेस्ड करवाऊंगा, उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा सही करने हैं अगर आपने सही से क्लास समझा होगा। देखिए शुरू करते हैं। देखिए राजस्व विभाग में राजस्व सचिव शाखा के अंतर्गत निम्नलिखित पांच विभागाध्यक्ष हैं, ठीक है। पहला कौन सा है? पहला होता है राजस्व परिषद, दूसरा होता है चकबंदी आयुक्त, तीसरा है राहत आयुक्त, चौथा है निदेशक भूमि अध्यापति उत्तर प्रदेश, पांचवा होता है प्रमुख संपादक जिला गैजेटर, ठीक है। तो ये हो गए पांच विभागाध्यक्ष। देखिए उपयुक्त पांचों विभागों में के मुख्यालय प्रदेश के राजधानी लखनऊ में स्थित है, यानी कि जितने भी विभाग हैं सभी के मुख्यालय हेडक्वार्टर्स जो हैं वो हमारे राजधानी लखनऊ में स्थित हैं। विभागों का संक्षिप्त वर्णन निम्न प्रकार है। तो पहला विभाग कौन सा है आपका? राजस्व परिषद। अब हम एक एक विभाग को डिटेल में उनके कार्य और उनके कार्य चीज़ों को समझेंगे क्या करता है, ठीक है, और उनके अधिकारियों को। तो देखिए राजस्व परिषद देखते हैं। राजस्व परिषद की स्थापना ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल के सन 1831 में इलाहाबाद वर्तमान प्रयागराज में हुई थी। आप लोगों को नोट्स बनाना है तो आप लोग रफ कॉपी या फिर जो भी कॉपी कलम लेके बैठा करें। टाइटल डाल लीजिए राजस्व परिषद, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे राजस्व परिषद की स्थापना किसने किसके द्वारा की गई थी, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा की गई थी, लिख लीजिए। किस सन में? अट्ठारह सौ इकतीस में की गई थी, इलाहाबाद में, वर्तमान में प्रयागराज में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए राजस्व परिषद के अंतर्गत मंडलायुक्त जिला अधिकारी एवं उनके अधीन समस्त राजस्व अधिकारी आते हैं। पॉइंट नंबर टू है, देखिए वर्तमान में राजस्व परिषद में एक अध्यक्ष, दो प्रशासनिक और सात न्यायिक सदस्य होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए प्रशासनिक शाखा को लखनऊ ले जाया गया और न्यायिक शाखा को इलाहाबाद में बनाए रखा गया। यह व्यवस्था अभी भी जारी है। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए स्वतंत्रता के बाद वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में राजस्व परिषद के प्रशासनिक एवं न्यायिक कार्यों को अलग कर दिया गया। किसमें? सन उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में राजस्व परिषद के प्रशासनिक और न्यायिक दोनों कार्यों को अलग कर दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए राजस्व परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इलाहाबाद में स्थित है राजस्व परिषद का मुख्यालय। ये आपका क्वेश्चन बनेगा। अगला है देखिए क्वेश्चन पॉइंट नंबर अगला है, देखिए राजस्व परिषद के सदस्य कमिश्नरों में से ही नियुक्त किए जाते हैं, यानी कि जो राजस्व परिषद के सदस्य होते हैं वो कमिश्नरों में से ही नियुक्त किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए राजस्व परिषद के सदस्यों की नियुक्ति राज्य सरकार खुद करती है, ठीक है, अपने अपने राज्यों के राज्य सरकार करती है। देखिए राजस्व परिषद के निर्णय उच्च न्यायालय के निर्णय की भांति सारे राजस्व न्यायालयों पर बाध्यकारी है। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए राजस्व परिषद राजस्व न्यायालयों का शीर्ष न्यायालय है। राजस्व परिषद जो होता है वो राजस्व न्यायालयों का शीर्ष न्यायालय होता है, यानी कि सबसे बड़ा न्यायालय होता है, सबसे ऊपर न्यायालय होता है वो। नेक्स्ट पॉइंट है राजस्व परिषद में राजस्व परिषद राजस्व प्रशासन का सबसे महत्वपूर्ण विभाग है। किसका? राजस्व प्रशासन का सबसे महत्वपूर्ण विभाग राजस्व परिषद ही माना जाता है, इसीलिए नंबर वन पे रखा गया है पांचों विभागों में से। अगला पॉइंट है, देखिए उत्तर प्रदेश में मालगुजारी से संबंधित न्यायिक कार्यों की सबसे बड़ी राजस्व परिषद यानी कि रेवेन्यू बोर्ड इसको कहा जाता है इंग्लिश में है। ठीक है, अब राजस्व परिषद के भाग कौन से हैं? तो राजस्व परिषद के दो भाग हैं दोस्तों। देखिए, कार्य क्षेत्र के आधार पर राजस्व परिषद को दो भागों में विभाजित किया गया है। नंबर वन है प्रशासनिक और नंबर दो है न्यायिक। जैसा कि ऊपर बताया गया कि न्यायिक और प्रशासनिक दोनों कार्यों को अलग-अलग कर दिया गया, तो इसीलिए अब ये दो भाग हो गए हैं, अनुभाग भी इसको कह सकते हैं। तो प्रशासनिक कार्य में क्या होता है? देखिए, बंदो, बंदोबस्त, भू अभिलेखों का रखा रखाव, मालगुजारी और अन्य देयों की वसूली, भूमि अर्जन आदि आते हैं। किसमें? प्रशासनिक कार्य में। नेक्स्ट है न्यायिक कार्य में क्या आता है? न्यायिक कार्यों में अपीलीय नगरी, निगरानी और पुनर्विलोकन आदि आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए, इसके लिए मंडलायुक्त को सहयोग देने के लिए अपर मंडलायुक्त होता है, यानी इसके मंडलायुक्त को सहयोग देने के लिए अपर मंडलायुक्त होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, जिला अधिकारी के अंतर्गत अपर जिला अधिकारी यानी कि एडीएम जिसको कहते हैं, उप जिला अधिकारी यानी एसडीएम जिसको कहते हैं, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, राजस्व निरीक्षक और लेखपाल आते हैं। जिला अधिकारी के अंतर्गत कौन कौन आते हैं अधिकारी? अपर जिलाधिकारी यानी एडीएम, उप जिलाधिकारी यानी एसडीएम, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, राजस्व निरीक्षक और लेखपाल आते हैं। किसके अंतर्गत? जिला अधिकारी यानी कि डीएम के अंतर्गत, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अंतर्गत अंतर्गत यानी कि इनके नीचे इतने अधिकारी होते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, राजस्व परिषद के अधीन सर्वेक्षण और अभिलेख क्रियाएं भी होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, क्या कार्य क्या यह कार्य जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी के पर्यवेक्षक में सहायक अभिलेख अधिकारी द्वारा किया जाता है। दोस्तों अगर आपको समझ में आ रहा हो, पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको पढ़ा रहा हूं, यानी कि जो अनुभाग पहले पांच अनुभाग बताएं, उसमें से आपका दो अनुभाग बताया, आपका राजस्व परिषद बताया, राजस्व परिषद के अनुभाग दो हैं, एक है प्रशासनिक और एक है न्यायिक। अब मैंने प्रशासनिक को डिस्कस किया, इसके बाद न्यायिक को डिस्कस किया है। अब आगे आप लोग टॉपिक पढ़ते रहे, तो आप लोग कमेंट करके बताएं समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, और इसका Pdf File Telegram group पर मिल जाएगा, लिंक टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन कीजिए, वहां पर और भी एक्स्ट्रा नोट्स, बुक्स वगैरह सब कुछ मिलती रहती है। आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर यह कार्य जिलाधिकारी, अपर अधिकारी, ये पढ़ा दिया मैंने, राजस्व परिषद के प्रशासनिक सदस्य प्रशासनिक एवं न्यायिक कार्यों का संपादन करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, राजस्व परिषद के न्यायिक सदस्य राजस्व वादों का निस्तारण करते हैं। ये उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम के अंतर्गत राजस्व वादों का निस्तारण करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है और लास्ट पॉइंट है, देखिए उत्तर प्रदेश भू राजस्व के अंतर्गत राजस्व वादों का निस्तारण परिषद के लखनऊ मुख्यालय पर माननीय अध्यक्ष एवं प्रशासनिक सदस्यों द्वारा किया जाता है। इतना हो गया आपका। अब नेक्स्ट हेडिंग है जो आपका वो है राजस्व परिषद के अनुसार। तो यहाँ पर दो पॉइंट आते हैं, दो ही पॉइंट है बस। देखिए राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश के लखनऊ स्थित प्रशासनिक कार्यालय में 19 अनुभाग और 14 प्रकोष्ठ हैं, ठीक है, ये याद रख लीजिए कितने प्रकोष्ठ और कितने कार्यालय अनुभाग हैं। 19 अनुभाग राजस्व परिषद के अंतर्गत आते हैं और 14 प्रकोष्ठ आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है और लास्ट है, देखिए राजस्व परिषद के इलाहाबाद कार्यालय में कितने अनुभाग हैं, दो अनुभाग हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे प्रशासनिक कार्यालय लखनऊ के अनुभाग। तो पहला अनुभाग है राजस्व अनुभाग एक। राजस्व अनुभाग एक में जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। राजस्व अनुभाग एक के द्वारा अन्य कार्यों के साथ राजस्व ग्रामों के सृजन और अन्य संपत्तियों से संबंधित कार्य किए जाते हैं। पॉइंट नंबर सेकंड है जमींदारी का उन्मूलन राजस्व अनुभाग एक का ही कार्य है। लास्ट पॉइंट है भूमि व्यवस्था लागू करने का काम राजस्व अनुभाग एक द्वारा ही किया जाता है। तो आप लोग देखे होंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर बताए गए हैं। नेक्स्ट है देखिए अनुभाग दो। तो अनुभाग दो के जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं देख लेते हैं। देखिए पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, राजस्व अनुभाग दो में ग्राम पंचायत में निहित भूमि तथा अन्य संपत्तियों से संबंधित कार्य किए जाते हैं। पॉइंट नंबर टू है, इस अनुभाग द्वारा वृक्षारोपण कार्यक्रम से संबंधित कार्य भी किए जाते हैं। ऊसर बंजर निष्प्र, निष्प्रयोजन प्रयोज्य भूमि के आवंटन तथा तत्संबंधी कार्य इस अनुभाग द्वारा किए जाते हैं। अगला पॉइंट है ग्राम सभा सभाओं के हाट बाजार मेलों तालाबों पोखरों जल प्रणालियों से होने वाले आय व्यय संबंधित कार्य राजस्व अनुभाग दो के अधीन है। अगला पॉइंट है राजस्व अनुभाग दो ग्राम सभा द्वारा आवंटित भूमि पर कब्जा दिलाने से संबंधित शिकायतों से संबंधित भी कार्य करता है। अगला और लास्ट पॉइंट है अनुभाग दो के तहत भूमि प्रबंधक संपत्तियों सम, सॉरी समितियों का कार्य एवं उनका नियंत्रण भी राजस्व अनुभाग दो के अधीन ही है। ये हो गया। अब पढ़ते हैं राजस्व अनुभाग तीन में सिर्फ एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, वो है राजस्व अनुभाग तीन राजस्व सचिव शाखा की सभी चौदह अनुभागों की अधिष्ठान से संबंधित कार्य करता है अनुभाग तीन। अगला है अनुभाग नंबर चार। इसमें पहला पॉइंट है राजस्व अनुभाग चार राजस्व परिषद एवं जिलों में भू अभिलेखों के सुदृ सुदृढ़ीकरण आधुनिकीकरण, कंप्यूटरीकरण का कार्य करता है। पॉइंट नंबर दो है, इस अनुभाग में मंडल, जिला, तहसील कार्यालयों से संबंधित समस्त कार्य किए जाते हैं अनुभाग चार में। अगला पॉइंट है, इसके अतिरिक्त राजस्व अनुभाग चार में आईएएस तथा पीसीएस अधिकारियों के सृजन का कार्य किया जाता है। अगला पॉइंट है, लेखपाल प्रशिक्षण विद्यालयों की स्थापना विषय कार्य राजस्व अनुभाग चार द्वारा किया जाता है। अगला पॉइंट है, वित्त आयोग को सूचना उपलब्ध कराए जाने का कार्य इसी अनुभाग द्वारा किया जाता है, यानी कि अनुभाग चार के तहत किया जाता है। अब आता है हमारा राजस्व अनुभाग पाँच। राजस्व अनुभाग पाँच प्रदेश के न्यायमंडल, जनपद, तहसीलों के सृजन तथा उससे संबंधित विभिन्न मामलों मामले देखता है। ठीक है, आप लोग इसका Pdf File डाउनलोड करेंगे तो आप लोग बाद में रिवीजन जब करेंगे, क्योंकि वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, आप लोग देखो सीरियल वाइज पढ़ा रहा हूँ, पहला अनुभाग फिर उनके सब अनुभाग, जितने सारे अनुभाग के बारे में डिटेल से पढ़ा रहा हूँ, तो आप लोग इस, आप जो Pdf File डाउनलोड कर लेंगे तो आप लोग इसको याद किया करें, रटा करें, पढ़ा करें। इसके बाद जैसे ही ये टॉपिक खत्म होता है, चैप्टर खत्म होता है, इस पर बेस्ड कम से कम सौ प्रश्न जो इन्हीं थ्योरी में से क्वेश्चन निकलेंगे उनको मैं आपसे आपसे डिस्कस करूँगा, फिर आप देखते हैं कितने क्वेश्चन सही करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए मंडल जिला तहसीलदारों तहसीलों के भवनों के निर्माण हेतु भूमि का अर्जन राजस्व अनुभाग पाँच के द्वारा किया जाता है। इससे आपको ये मालूम हो जाएगा कि कौन से कार्य ग्राम में कौन से कार्य कौन सा विभाग संभालता है, कौन से अधिकारी होते हैं उसके अंतर्गत, कौन कौन से अधिकारी किस अधिकारी के अंतर्गत आते हैं, ये सारी जानकारी आपको इससे मिलेगी। डिटेल जानकारी इसी को कहते हैं। अगला पॉइंट है, देखिए विभिन्न विभागों को राजस्व विभाग की भूमि उपलब्ध कराए जाने से संबंधित कार्य इसी अनुभाग द्वारा किए जाते हैं। अगला पॉइंट है, उपनिवेश क्षेत्रों में अनाधिकृत कब्जे को हटाने का कार्य राजस्व अनुभाग पाँच द्वारा किया जाता है। अगला पॉइंट है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा, भारत नेपाल चीन तिब्बत सीमा विवाद संबंधित कार्य राजस्व अनुभाग पाँच के अधीन ही है। अगला पॉइंट है, अंतर प्रांतीय सीमा विवादों पर निपटारा इसी अनुभाग द्वारा किया जाता है। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चलती है जो आपके मन में कभी कभी उठता है कि आखिर ये कार्य ये किसके अंतर्गत आता है, कौन विभाग करता है, तो इससे आपकी जनरल नॉलेज भी बढ़ती है। ठीक है, अगला है देखिए राजस्व विभाग अनुभाग पाँच राजस्व स्थायी समिति के समन्वय कार्य करता है। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कैसा पढ़ा रहा हूँ मैं, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है, क्या इंप्रूवमेंट की जरूरत है, आप लोग बताइएगा ताकि नेक्स्ट क्लास में मैं अपना बेस्ट दे सकूँ। अगला है देखिए राजस्व अनुभाग राजस्व स्थायी समिति के समन्वय कार्य करता है। नेक्स्ट पॉइंट है कलेक्टर सॉरी कलेक्ट्रेट तथा तहसील भवनों के आहतों में स्थित भूमि का पट्टा एवं अन्य प्रबंध प्रबंधन राजस्व अनुभाग पाँच का ही काम है। अगला है अंतर जिला तहसील तथा ग्रामों से संबंधित सीमा विवाद राजस्व अनुभाग के अधीन ही है। नेक्स्ट है सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा बनाए जाने वाले नक्शों के दर्शित सीमांकन एवं प्रमाणीकरण का कार्य राजस्व अनुभाग पाँच ही देखता है। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है अनुभाग पाँच का, वित्तीय आयोग से संबंधित कार्य राजस्व अनुभाग पाँच के द्वारा संपादित किया जाता है। ठीक है, ये हो गया आपका पांच अनुभाग मैंने डिस्कस किया। अब अनुभाग नंबर छः देखते हैं। देखिए इसमें कुछ ही पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है, देखिए राजस्व अनुभाग छः द्वारा राजस्व परिषद के लिए पदों का सृजन किया जाता है, यानी कि राजस्व परिषद के लिए राजस्व अनुभाग छः के द्वारा ही इनके पदों को सृजित किया जाता है। अगला पॉइंट है, देखिए इसी अनुभाग द्वारा राजस्व परिषद के सदस्यों का कार्य विभाजन किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भू राजस्व के अभ्यापरण, छूट तथा मालिकाना हक संबंधित कार्य राजस्व अनुभाग छः के द्वारा किया जाता है। अगला पॉइंट है, नजूल भूमि संबंधित कार्य राजस्व अनुभाग छः ही देखता है। नेक्स्ट है, रेलवे की अतिरिक्त भूमि का बंदोबस्त यही अनुभाग देखता है। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है, राजस्व अनुभाग छः विस्थापितों की सहायता एवं पुनर्वास का कार्य करता है। ठीक है, तो ये हो गया अनुभाग छः। अगला अनुभाग है अनुभाग नंबर सात, जिसमें तीन पॉइंट आते हैं। पॉइंट नंबर वन है, राजस्व अनुभाग सात भू राजस्व नहर दे, तकावी दे तथा अन्य सरकारी दे की वसूली करता है। नेक्स्ट है पॉइंट नंबर टू, यह अनुभाग भू राजस्व तथा भू राजस्व की बकाया की भांति वसूल के किए जाने वाले देयों की वसूली के अचल संपत्ति का विक्रय करता है। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है पॉइंट नंबर थ्री, यह अनुभाग राजस्व वसूली से संबंधित अन्य कार्य भी करता है। पॉइंट नंबर आठ में बस एक पॉइंट आता है, राजस्व अनुभाग में चकबंदी से संबंधित कार्य किए जाते हैं, यानी कि चकबंदी से संबंधित जितने भी कार्य होते हैं वो कौन संभालता है, राजस्व अनुभाग आठ संभालता है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला है देखिए राजस्व अनुभाग नौ। राजस्व अनुभाग नौ में दो पॉइंट आते हैं। पॉइंट नंबर वन है तहसीलदार, नायब तहसीलदार, कानून गो, राजस्व निरीक्षक, लेखपाल इत्यादि के कार्य तथा उनकी सेवा नियमावली और उनके संशोधन संबंधित कार्य होते हैं। पॉइंट नंबर टू है कृषि गणना, खेतों की हदबंदी, दाखिल खारिज संबंधित कार्य, बंटवारा संबंधित कार्य राजस्व अनुभाग नौ ही करता है। ठीक है, अनुभाग नंबर दस है दोस्तों, बाकी चार अनुभाग और हैं उसको भी इसी वक्त डिस्कस कर लें, एक क्लास में सारे खत्म हो जाएंगे अनुभाग आपका। तो अनुभाग नंबर दस क्या है, राजस्व अनुभाग दस निम्नलिखित कार्य करता है। पहला काम इसका यह है, यह निर्धारित मंडलों में प्राकृतिक आपदा से प्रभावित व्यक्तियों को सहायता देने हेतु तो उनसे प्रार्थना पत्र का शिकायत लेता है। ठीक है, अगला देखिए क्या है यहाँ पर, देखिए पॉइंट नंबर टू है, देखिए यह अनुभाग दैवी आपदा से प्रभावित व्यक्तियों की सहायता के लिए अनुदान आदि हेतु जिला अधिकारियों को धन आवंटित करता है। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं ये उसी पब्लिकेशन द्वारा बुक द्वारा करवा रहे हैं जो मैंने आपको रिकमेंड किया है। इसका नंबर इसको बाय करना है अगर आपको, तो मैंने नंबर इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उस पर जाइए आप लोग व्हाट्सएप नंबर व्हाट्सएप कीजिए, फिर कॉल भी कर सकते हैं और इस बुक के बारे में आप बात करके बुक को मंगवा सकते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है देखिए, यह अनुभाग जिला बाढ़ नियंत्रण तथा आपदा सहायता कार्य को करता है। पॉइंट नंबर थर्ड है, प्राकृतिक आपदा के कारण मालगुजारी, लगान एवं अन्य सरकारी देयों की माफी एवं स्थगन का कार्य यह अनुभाग करता है। लास्ट पॉइंट है, यह अनुभाग सरकारी खर्चे में मितव्ययिता का कार्य करता है। अगला है ग्यारह नंबर, यह राजस्व अनुभाग ग्यारह के कार्य निम्नलिखित हैं। यह अनुभाग बाढ़ की वार्षिक समीक्षा करता है। यह अनुभाग दैनिक बाढ़ एवं बाढ़ क्षति सूचना उपलब्ध कराता है। यह अनुभाग मौसम और कृषि की दशा से संबंधित पाक्षिक अर्ध अर्धशासकीय रिपोर्ट संकलन तथा प्रकाशन का कार्य करता है। यह अनुभाग भुखमरी की सूचना पर ध्यान देता है तथा उसकी जांच संबंधित कार्य करता है। अगला है, यह अनुभाग कृषि विपदाओं से संबंधित सूचनाएं इकट्ठी इकट्ठी करता है। यह अनुभाग अग्नि दुर्घटनाओं के कारण क्षति की सूचनाएं तथा तद्विषयक सामान्य निर्देश तैयार करता है। अगला है, बाढ़ तथा अन्य देवी आप, दैवी आपदा आपदाओं के समय सहायतार्थ सैनिक सहायता उपलब्ध कराने का काम करता है। यह अनुभाग शीत लहरों तथा पाला की निगरानी रखता है। फसल तथा मौसम की सूचना का काम भी यही अनुभाग करता है। यह अनुभाग सूखे के कारण हुई क्षति की सूचना देता है। राजस्व अनुभाग बारह में देखते क्या है। राजस्व अनुभाग बारह के निम्नलिखित कार्य हैं। यह अनुभाग अधिकतम जोत सीमा आरोपण अधिनियम या कार्य कार्यान्वयन एवं अतिरिक्त घोषित भूमि का बंदोबस्त करता है। नेक्स्ट पॉइंट है राजस्व अनुभाग, राजस्व भू राजस्व अधिनियम और भूमि सुधार संबंधी अधिनियमों के अंतर्गत मुकदमा का कार्य यह अनुभाग करता है। पॉइंट नंबर थर्ड है, उद्योग बंधु तथा उद्योगों की उच्च स्तरीय समिति संबंधी कार्य करता है। बीस सूत्रीय कार्यक्रम के समन्वय का कार्य भी यही करता है। परिवार नियोजन से संबंधित समस्त समन्वय का कार्य करता है। वार्षिक कार्य योजना के समन्वय का कार्य यही करता है। न्यायिक वादों के वादों के समन्वय का कार्य करता है। अब अनुभाग आपका तेरह है। अनुभाग तेरह में एक पॉइंट है के अंतर या अनुभाग तेरह के अंतर्गत भूमि अधिपत्य अधिनियम से संबंधित समस्त कार्य किए जाते हैं। अनुभाग चौदह और ये लास्ट अनुभाग है, इस अनुभाग द्वारा डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ बहत्तर के संचालन का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट है, यह अनुभाग सर्वेक्षण एवं अभिलेख संबंधित क्रियाएं करता है। अगला है, यह अनुभाग राजस्व बंदोबस्त का कार्य करता है। उत्तर प्रदेश भूलेख प्रशिक्षण संस्थान हरदोई तथा इसे संबंधित समस्त कार्य यही देखता है। नेक्स्ट है, भूदान तथा ग्राम दान संबंधित कार्य करता है। अगला पॉइंट है, मैप एवं रिकॉर्ड मैनुअल का पुनरीक्षण कार्य करता है। अगला और लास्ट पॉइंट है, नामांतरण दाखिल खारिज की रिपोर्ट तहसीलदार नायब तहसीलदार के न्यायालय में प्रस्तुत करनी होती है अनुभाग चौदह को। तो दोस्तों यहाँ पर हमने चौदह अनुभाग डिस्कस कर लिए हैं। अब अगले क्लास में हम इसके प्रकोष्ठ जो हैं वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे। तो अगर ये क्लास पसंद आई हो, आपको समझ में आया हो, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर ऐसे ही पढ़ाइए, कंटिन्यू करिए। उसका Pdf File के लिए टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन।